नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल शो तारीख। इसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियाँ। आज है 16 जुलाई और इस तारीख का संबंध है बिहार के सारण जिले के प्राइमरी स्कूल में हुई एक झकझोर देने वाली घटना से। आज शुरुआत एक फिल्म की कहानी से। एक लड़की है बिट्टू, 8 या 10 साल की रही होगी, एक स्कूल में पढ़ती है, वही सब शैतानियाँ करती हैं जो इस उम्र के बच्चे करते हैं। बिट्टू की सबसे अच्छी दोस्त का नाम है चांद। एक दिन चांद की किसी बात से नाराज़ होकर बिट्टू उसके कपड़ों पर स्याही डाल देती है। दोनों में लड़ाई हो जाती है। ये बात प्रिंसिपल को पता चलती है। प्रिंसिपल बिट्टू से माफ़ी मांगने को कहती है, लेकिन बिट्टू एकदम ज़िद्दी है और वो माफ़ी मांगने से मना कर देती है। इस पर प्रिंसिपल उससे कहती है कि जब तक वो माफ़ी नहीं मांगेगी उसको स्कूल में मिलने वाला दिन का खाना नहीं मिलेगा। खाना ना मिले तो मत मिले। बिट्टू टस से मस नहीं होती, वो अपने घर भाग जाती है। घर पर माँ उसे सामान लेने दुकान पर भेजती है। दुकान की ओर जाते हुए बिट्टू देखती है कि प्रिंसिपल स्कूल से बाहर जाने वाले रास्ते पर भागी जा रही है। बिट्टू भागती हुई स्कूल पहुंचती है। स्कूल के आंगन में उसके दोस्तों की लाशें गिरी पड़ी हैं, उनमें से एक चांद भी है। बिट्टू आसमान की ओर देखती है, वहां चीलें मंडराती रहती हैं। ये कहानी एक शॉर्ट फिल्म बिट्टू की। बिट्टू के निर्देशक हैं करिश्मा देव दुबे। बिट्टू इसी साल 2021 में ऑस्कर की live action short film category में नॉमिनेट हो चुकी है। इसके पहले ये फिल्म पिछले साल 2020 में स्टूडेंट एकेडमी अवार्ड्स में सिल्वर मेडल जीत चुकी है। फिल्म आधारित है आज की तारीख यानी 16 जुलाई की दिन घटी एक सच्ची घटना से। प्रिंसिपल उस दिन क्यों भाग गई थी, बच्चों को क्या हुआ था, चलिए जानते हैं। बिहार का सारण जिला, यहाँ मशरक प्रखंड के धर्माशती गंडामन गांव में एक सरकारी प्राइमरी स्कूल है। 16 जुलाई 2013 की दोपहर रोज़ की तरह Mid day meal योजना के तहत बच्चों के लिए खाना बनाया जा रहा था। खाना बनाने वाली कुक पन्ना देवी ने कढ़ाई में तेल डाला तो उन्हें कुछ अजीब सी महक आई। तेल का रंग भी काला हो गया था। पन्ना देवी ने प्रिंसिपल मीना देवी को यह बात बताई और प्रिंसिपल ने इसका जवाब ये दिया कि तेल तो उन्होंने अपनी दुकान से ही मंगाया है, हो सकता है कि तेल पुराना हो क्योंकि सरसों का तेल पुराना होने पर कभी कभी काला पड़ जाता है। कुक ने प्रिंसिपल के कहे अनुसार खाना बना दिया। खाने में उस दिन आलू सोयाबीन की तरी वाली सब्जी और चावल थे। लंच की घंटी बजी और बच्चे लाइन लगाकर खाने के लिए बैठ गए। बच्चों ने खाना खाया तो उन्हें उसका स्वाद थोड़ा अजीब लगा। बच्चों ने प्रिंसिपल से इस बारे में शिकायत की। प्रिंसिपल साहिबा को लगा कि बच्चे खाना न खाने के लिए बहाना बना रहे हैं। उन्होंने बच्चों को डांट कर कहा कि खाना ठीक है और वो उसे खा ले। खाना खाने के 30 मिनट बाद बच्चों के पेट में दर्द शुरू हो गया। देखते ही देखते सभी बच्चों की तबीयत बिगड़ने लगी। कुछ बच्चों को उल्टियाँ भी हुई। ये देखकर स्कूल के शिक्षक घबरा गए और चूंकि स्कूल में कोई मेडिकल व्यवस्था नहीं थी, इसीलिए बीमार बच्चों के माँ बाप से कहा गया कि उन्हें हॉस्पिटल ले जाएं। कुछ ही देर में कक्षा 1 से 5 के 16 बच्चों ने स्कूल में ही दम तोड़ दिया।
4 बच्चों को हॉस्पिटल पहुंचने पर मृत घोषित किया गया। हॉस्पिटल में भर्ती हुए बच्चों में से 3 ने अगले कुछ दिनों में दम तोड़ा। मरने वालों में 2 बच्चे कुक पन्ना देवी के अपने थे। कुल मिलाकर 23 बच्चों की जान उस दिन चली गई। इस घटना से पूरे जिले में आक्रोश फैल गया। एक ही परिवार के 9 बच्चे मारे गए थे। कितने ही घरों के चिराग उजड़ गए थे। घटना के अगले दिन यानी 17 जुलाई को गांव के लोगों ने स्कूल प्रशासन के खिलाफ प्रदर्शन शुरू किया। लोग इतने गुस्से में थे कि मृतक बच्चों के शव स्कूल के आंगन में ही दफना दिए गए। गुस्साई भीड़ ने पुलिस स्टेशन पर पथराव किया और पुलिस की 4 गाड़ियों में आग भी लगाई। रेलवे लाइन को भी ब्लॉक किया गया। बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पुतले फूंके गए। जिले और प्रदेश के बाकी स्कूलों से ये मांग आने लगी कि मिड दे meal की योजना बंद कर दी जाए। बिहार के तत्कालीन शिक्षा मंत्री पीके शाही ने बयान दिया, बिहार में 73,000 प्राइमरी स्कूल्स हैं। ये संभव नहीं है कि हर बार बच्चों के खाने से पहले भोजन की जांच करवाई जाए। उन्होंने आगे कहा, बच्चों की मृत्यु होना दुखद है, लेकिन ये एक साजिश भी हो सकती है। खाने का सामान प्रिंसिपल मीना देवी के पति अर्जुन राय की दुकान से आया था। उनका रिश्ता विपक्षी दल से है। इस मामले की जांच कराई जाएगी, इस आशय का बयान उन्होंने इसमें जोड़ा। घटना के बाद बिहार सरकार तुरंत हरकत में आई। मुख्यमंत्री ने मृतक बच्चों के परिवार वालों को 2 लाख का मुआवजा देने की घोषणा की। एक इमरजेंसी मीटिंग भी बुलाई गई। फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स की टीम को इस घटना की जांच के लिए भेजा गया। इसके बाद तत्काल प्रभाव से प्रिंसिपल मीना देवी को सस्पेंड किया गया। मीना देवी और उनके पति अर्जुन राय पर क्रिमिनल नेग्लिजेंस यानी आपराधिक लापरवाही के तहत एक FIR भी दर्ज हुई। घटना के तुरंत बाद पति पत्नी फरार थे। 24 जुलाई को पुलिस ने उन्हें छपरा से पकड़ा। इस धरपकड़ के बाद पुलिस द्वारा उनके ऊपर मर्डर और क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी का चार्ज लगा दिया गया। इन्वेस्टिगेशन के लिए एक टीम मौका वारदात पर पहुंची। फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स ने बचे हुए खाने के सैंपल्स इकट्ठा किए, उन्हें जांच के लिए भेजा गया। शुरुआती जांच से पता चला कि खाने में ऑर्गेनोफॉस्फेट मौजूद था। एक किस्म का कीटनाशक है। पटना मेडिकल कॉलेज के सुपरिंटेंडेंट डॉक्टर अमरकांत झा ने बताया कि जो बच्चे इलाज के लिए उनके पास हॉस्पिटल लाए गए थे, उनके मुंह से भी टॉक्सिक फ्यूम्स निकल रही थी। ये देखकर उनकी टीम को अंदेशा हुआ कि ये ऑर्गेनोफॉस्फेट की पॉइजनिंग के लक्षण हैं। इस तहकीकात के इंचार्ज थे SP Vinay Kumar. उन्होंने 2017 में इंडियन एक्सप्रेस को दिए एक इंटरव्यू में इस हादसे की कहानी बताई थी। घटना के दिन यानी 16 जुलाई को स्कूल में एक कार्यक्रम रखा गया था। प्रिंसिपल मीना देवी और उनके पति अर्जुन राय उस दिन बच्चों को किताबें बांटने वाले थे। इसकी सूचना अर्जुन राय ने बच्चों के परिवार वालों को पहले दे दी थी और इसी कारण घटना के दिन सामान्य से ज़्यादा बच्चे स्कूल पहुंचे थे। स्कूल में एक बरामदा था जहां खाना पकाया जाता था। रोज़ की तरह कुक पन्ना देवी ने प्रिंसिपल से खाना पकाने के लिए तेल मांगा।
स्कूल में चूंकि जगह नहीं थी, इसीलिए मिड दे मील का राशन प्रिंसिपल के घर पर रखा हुआ था और उनका घर स्कूल से बमुश्किल 600 मीटर की दूरी पर था। मीना देवी ने कुक को अपने घर भेजा और खाने का तेल मंगवाया। उसी दिन अर्जुन राय गन्ने की फसल के लिए कीटनाशक मोनोक्रोटोफोस की 2 बोतलें खरीद कर लाए थे। उसने वो 2 बोतल भी स्कूल के राशन के साथ रख दी थी। जब कुक घर पर पहुंची तो उसने कीटनाशक की बोतल देखी और वो उसे सरसों का तेल समझकर स्कूल ले आई। सरसों का तेल और मोनोक्रोटोफोस देखने में लगभग एक जैसे ही लगते हैं। बाद में इसी कीटनाशक का उपयोग खाना बनाने के लिए कर लिया गया, जिससे ये हादसा घटा। विनय कुमार ने बाद में बताया कि उस समय सिचुएशन बहुत नाजुक थी, पब्लिक गुस्से में थी और पुलिस पर बहुत दबाव था कि इस घटना को एक षड्यंत्र साबित किया जाए। इतनी भयंकर घटना को केवल एक हादसा या लापरवाही मान लेना लोग स्वीकार नहीं कर पा रहे थे। विनय कुमार बताते हैं कि ये एक लापरवाही ज़रूर थी, पर कोई षड्यंत्र नहीं था। खाने के सामान के साथ कीटनाशक रखना हो या फिर कुक और बच्चों की बात पर ध्यान न देना, प्रिंसिपल और उनके पति से गलती ज़रूर हुई थी, लेकिन किसी ने भी ऐसा जानबूझकर किया हो इसका कोई सबूत पुलिस को नहीं मिला। 25 अगस्त 2016 को इस मामले में मीना देवी को सजा हुई। छपरा कोर्ट के एडिशनल जज VA Tiwari ने पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के आधार पर मीना देवी को दोषी करार दिया। उसे कल्पेबल होमिसाइड यानी गैर इरादतन हत्या और attempt to commit culpable homicide यानी गैर इरादतन हत्या का प्रयास करने का दोषी पाया गया। इस मामले में मीना देवी को 17 साल कारावास की सजा हुई और उस पर 3.75 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया। सबूतों के अभाव में अर्जुन राय रिहा कर दिए गए। इस घटना के बाद प्रदेश के बाकी स्कूलों में मिड दे मील को लेकर बच्चों और परिवार वालों के मन में डर बैठ गया। बहुत से स्कूलों में बच्चों ने खाना खाने से मना भी किया। कई लोगों की ये प्रतिक्रिया आई कि मिड दे मील योजना को बंद कर दिया जाना चाहिए। Farzana Afridi Indian Statistical Institute ISI में प्रोफेसर हैं। जर्नल ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स में छपे एक पेपर में वो मिड दे मील को लेकर कुछ ज़रूरी आंकड़े रेखांकित करती हैं। मिड दे मील योजना के कारण बच्चों में प्रोटीन की कमी में 100% तक की गिरावट आई है। कैलोरी में कमी 30% और आयरन की कमी 10% तक इसमें गिरावट आ गई है। इसके अलावा कक्षा 1 में लड़कियों की उपस्थिति में 12% तक बढ़ोतरी हुई है। पिछले सालों में मिड दे मील को लेकर कई और बुरी खबरें भी आई हैं। 2020 में कर्नाटक में मिड दे मील खाने से 60 बच्चे बीमार पड़ गए थे। 2018 में दिल्ली में मिड दे मील से 22 बच्चे बीमार पड़ गए थे। इन सब घटनाओं के बावजूद सरकार ने इस योजना को जारी रखा है और ये योजना आज तक चल रही है। हालांकि इस घटना के बाद मिड दे मील को लेकर कुछ सख्त नियम बनाए गए, जैसे राशन की हर सप्लाई में से एक सैंपल को भविष्य में टेस्टिंग के लिए बचा कर रखना। इसके अलावा एक और नियम बनाया गया, बच्चों को खाना देने से पहले प्रिंसिपल और शिक्षक उसे अब टेस्ट करते हैं, ये देखने के लिए कि भोजन ठीक है।
कानून के कुछ दायरे होते हैं, उनके हिसाब से इस घटना के दोषियों को सज़ा मिल गई। हम इंसानों का एक मनोवैज्ञानिक पक्ष ये भी है कि हम हर घटना में इरादा ढूंढने की कोशिश करते हैं। सरकारें इसी बात का फ़ायदा उठा लेती हैं, किसी एक को बलि का बकरा बनाकर सज़ा दे दी जाती है। जैसा कि इस घटना में भी हम देखते हैं, पूरे तंत्र में जो दरारें पड़ी हैं वो कभी-कभी ऐसी घटनाओं के रूप में सामने आ जाती हैं। अगर खाने की टेस्टिंग, उसके भंडारण आदि की सही व्यवस्था होती तो शायद यह हादसा नहीं हुआ होता। रोज़मर्रा के जीवन में हम अपने जुगाड़ों और चलता है वाले दर्शन से काम चलाते रहते हैं, पर कई बार ये फ़लसफ़ा बहुत महंगा पड़ता है। आज के लिए इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे एक नए एपिसोड को लेकर। इस एपिसोड को जैसा कि हम आपको बार बार सूचना देते रहते हैं हर एपिसोड के आखिर में कि लिख रहे हैं हमारे साथी कमल और इसे रिकॉर्ड किया है हमारे साथी अमितेश ने। अपना फीडबैक हमें कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये शो कैसा लगा। अपना ख्याल रखिए, कल तक के लिए नमस्ते।